हेलो my soul family, कैसे हैं आप सब? एंड I hope आप सब अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे और अपना इनर वर्क ज़रूर कर रहे होंगे। मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल में। Thank you so much मेरे इस चैनल को इतना सपोर्ट करने के लिए, मुझे इतना सारा प्यार देने के लिए। And I am very glad कि मैं आपकी किसी भी तरीके से हेल्प कर पाती हूँ, चाहे वो कोई स्पिरिचुअल इंफॉर्मेशन शेयर करके हो या फिर टैरो कार्ड मैसेजेस के थ्रू। अगर आपने अभी तक मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है so please like, share and subscribe to the channel ताकि सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप तक पहुँच सके, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपकी खुद की स्पिरिचुअल जर्नी के लिए। तो आज का वीडियो हम शुरू करते हैं और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अरोरा कौन है, अरोरा बॉडी क्या होती है, ठीक है। सो बेसिकली अरोरा जो है वो सेवेंथ हायर हेवन से या हायर क्रिएशन रेम से जो एंड्रोमेडा में है वहाँ से आते हैं। ये गार्जियन होस्ट हैं जो कि इन्होंने जो कि होस्ट कर रहे हैं हमारी असेंशन साइकिल में। जैसे कि आप सभी को पता है कि हमारी जो मदर प्लैनेट अर्थ है वो असेंड हो रही है फाइव डी में, यानी फिफ्थ डायमेंशन में। एक न्यू एज में हम एंटर कर रहे हैं जिसको हम गोल्डन एज ऑफ एक्वेरियस कह रहे हैं या जिसको हम सतयुग कह रहे हैं। सो, इस असेंशन साइकिल में ये हमारी मदद कर रहे हैं, इन्होंने हमारी मदद ये हम इन्होंने हमारी मदद की है या हमारी मदद कर रहे हैं, ठीक है। ये बेसिकली ट्वेल्थ डायमेंशन से आते हैं, ठीक है। और ये हमारी इस असेंशन साइकिल में हमें प्रोटेक्ट कर रहे हैं, बेसिकली यूनिवर्स को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, यूनिवर्सल टाइम मैट्रिक्स को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। बेसिकली ये कॉन्शियस यूनिट्स हैं जो कि नेक्स्ट यूनिवर्स से आ रही हैं, यानी कि रेज, दूसरे यूनिवर्स की रेज जिन या दूसरे यूनिवर्स की बीइंग्स जो कि एक अलाइनमेंट में हैं अपने हायर सेल्फ के साथ, यानी क्रिस्टल स्टार यूनिटी इंटेलिजेंस, यानी कि डिवाइन सोल ब्लूप्रिंट के साथ, इनको हम अरोरा कहते हैं, ठीक है। ये हमारे साथ कम्युनिकेट करते हैं थ्रू Aurora Portal Networks, ठीक है। यानी कि ये हमारे से बात करते हैं through Aurora portal portal networks के through, through mother arc crystal के थ्रू। सो अरोरा आपके सामने एज मल्टी कलर्ड ऑब्स या sheet of pastel milky formless liquid light की तरह देख सकते हैं। शेप शिफ्ट करते हैं ये बेसिकली। आप अगर ऑब्स देखते हैं अपने आसपास, सो ये अरोरा ही हैं जो आपके साथ कम्युनिकेट करना की कोशिश कम्युनिकेट करते हैं, वो अपना प्रेजेंस बताते हैं। बेसिकली अरोराज वो सोल्स हैं, वो बीइंग्स हैं, वो रेज हैं दूसरे यूनिवर्स की जो ट्वेल्थ डायमेंशन से आ रही हैं, जो हमारे असेंशन जर्नी में हमारी मदद कर रही हैं, पूरी प्लैनेट अर्थ की असेंशन जर्नी में हमारी हेल्प कर रही हैं, ठीक है। सो इंटर डायमेंशनल बीइंग्स हैं ये, ठीक है। इनको हम ट्राई टोन ड्रैगन्स भी कहते हैं, ठीक है, या tri dragon tri tone dragon aurora lumeric grid भी बोला जाता है। इनका मिशन और सपोर्ट इनका मिशन यही है कि ये हमें सपोर्ट करें इस नए, हम जो नए युग को क्रिएट कर रहे हैं और सारी हमारी फिजिकल बॉडी और सब एटॉमिक बॉडी लेवल्स पे, क्योंकि जो हमारा डीएनए है वो एक एलिमेंटल बेस पे बना हुआ है, यानी कि जो हमारी फिजिकल बॉडी है वो एक एलिमेंटल बॉडी है और ये जो बॉडी बनी हुई है वो चार बेस लेवल केमिकल्स कॉन्स्टिट्यूट के से बनी हुई है, ठीक है। सो ये चार एलिमेंट्स क्या हैं? बेसिकली चार लेवल ऑफ केमिकल्स जो बनाते हैं हमारे डीएनए को वो है earth element, fire element, water element और एयर एलिमेंट। सो ये हमारे साथ में काम कर रहे हैं कॉन्शियसली और अनकॉन्शियसली भी, यानी आपको हो सकता है पता भी ना हो कि आपके साथ ये काम कर रहे हैं, लेकिन ये आपकी मदद कर रहे हैं। बेसिकली अरोरा कॉन्शियसनेस जो है वो pale white opaqueness saturated colours के साथ में ऑलमोस्ट आप सेलोफोन की तरह देख सकते हैं। तो जैसे कि अब आप सभी को पता है कि अरोरा बेसिकली एक ऐसी कॉन्शियसनेस यूनिट्स हैं जो कि दूसरी नेक्स्ट यूनिवर्स से आई हैं, रेस बोल सकते हैं हमको दूसरी यूनिवर्स से, या फिर ऐसे बीइंग्स जो कि एकदम अलाइनमेंट में हैं, क्रिस्टल स्टार यानी कि आपके ट्वेल्व स्टैंड डीएनए या ट्वेल्व डायमेंशन से आती हैं, ठीक है। और ये हमारी म-, हम मदद कर रही हैं ताकि हम हमारा जो ओरिजिनल डिवाइन सोल ब्लूप्रिंट है, ठीक है, जो ओरिजिनल ट्वेल्थ स्टैंडर्ड डीएनए है उसको हम वापस रिस्टोर कर लें, ठीक है। ये मैंने आपको बताया कि बेसिकली हमारी हेल्प कर रही हैं ताकि हम एबिल-, हमारे अंदर ये एबिलिटी आ सके कि हमारी खुद की जो एथरिक बॉडी है उसमें बेसिकली अभी जब तक आपकी अवेकनिंग नहीं होती है तब आपके आपकी जो बॉडी है वो कार्बन बॉडी होती है, ठीक है। जब आपकी कुंडलिनी अवेकनिंग होती है, जब आप अपने ऊपर इनर वर्क कर रहे हैं, जैसे जैसे आप अपने ऊपर हीलिंग कर रहे हैं, इनर वर्क कर रहे हैं, तो वैसे वैसे ये आपकी बॉडी कार्बन बॉडी से एथरिक बॉडी में, तो सॉरी क्रिस्टलाइन बॉडी में कन्वर्ट होती है, ठीक है। सो जो बेसिकली हमारी एथरिक बॉडी है उसको बाहर निकालने में एक दूस-, मतलब हमारी जो कॉन्शियसनेस है वहाँ पे जा कर के ये उन जगहों पे जाते हैं जो कि हमारे असेंशन सिस्टम में जा कर के हम बेसिकली हमारी हेल्प करते हैं, ठीक है। एक Aurora Portal Network है या अरोरा प्लेटफॉर्म है जो कि क्रिएट करता है पैसेज, जो कि मिल्की वे और एंड्रोमेडा गैलेक्सी के बीच में एक पैसेज है जिसके थ्रू ये कनेक्ट करके हमसे हमारी हेल्प कर रहे हैं। अब हम जानते हैं एंड्रोमेडा गैलेक्सी क्या है। सो, जो एंशियंट गैलेक्टिक पोर्टल है जो कि हमारे गीज़ा के साथ में कनेक्टेड है, वो अलाउड था passage through Sirius B and वो फिर कनेक्ट हुआ एंड्रोमेडा गैलेक्सी में, ठीक है। एंड्रोमेडा एक गैलेक्टिक कोर है जो कि स्पाइरल्स की तरह है और कनेक्ट करता है हमारे खुद के मिल्की वे गैलेक्टिक कोर को ड्यूरिंग this ascension cycle, ठीक है। करेंटली बहुत सारी ट्रेमेंडियस बोल सकती हूँ अमाउंट ऑफ एक्टिविटी चल रही है इस एरिया में अराउंड गीज़ा जो कि प्लैनेट अर्थ पे है और एंड्रोमेडन एनर्जीज के बीच में।
तो जैसे कि हमारे अंदर सात चक्र होते हैं, सात मेन चक्र होते हैं, रूट चक्र, सोलर प्लेक्सस चक्र, स्केरल चक्र, हार्ट चक्र, थ्रॉट चक्र, थर्ड आई चक्र और क्राउन चक्र, वैसे ही मदर प्लैनेट अर्थ के भी सात मेन चक्र हैं, ठीक है। तो जो हार्ट चक्र है, प्लैनेट अर्थ का जो हार्ट चक्र है, वो गीज़ा पोर्टल जो है वो हार्ट चक्र है, ठीक है। वही लोकेशन है अर्थ के, वही हार्ट चक्र है अर्थ का, अपना प्लैनेट अर्थ का, ठीक है। उसका जो हार्ट चक्र है वो गीज़ा पोर्टल है और ये ऑल ये कनेक्ट करता है हमें फोर्थ गेट से, यानी फोर्थ डायमेंशन से। ये पोर्टल ऑल्सो कनेक्ट करता है, इंटरकनेक्ट करता है हमें location of hall of records, जो कि रिलीज करता है universal memories into planetary banks and the morphogenetic fields. यानी कि ये बेसिकली हमारी जो प्लानिटरी और सोल इनकारनेशन मेमोरी है वो हमारे पास अब अवेलेबल होती है, लेकिन ये तब अवेलेबल होती है जब आपका फोर्थ स्टैंड डीएनए एक्टिवेशन हो चुका हो तो, ठीक है। अगर आपका फोर्थ स्टैंड डीएनए एक्टिवेटेड है तो आपको पता चल जाएगा कि आप यहाँ पे क्यों इनकारनेट हो रहे हैं, आपका यहाँ पे सोल पर्पस क्या है, ठीक है। एंड्रोमेडा गैलेक्सी का एक और नाम है जिसको हम बोलते हैं एक्वानिक्स गैलेक्सी, ठीक है। अब हम जानते हैं एक्वाफेरिन एंड्रोमेडल काउंसिल किसे कहते हैं, ठीक है। सो एक्वाफेरिन रेसेस वो लाइंस हैं, वो बीइंग्स हैं या वो रेसेस हैं जो कि एकदम original crystal star human race lines हैं, जो कि अभी फ़िलहाल यूनिवर्सल में एक्सटेंट हो चुकी हैं, यूनिवर्सल टाइम मैट्रिक्स में after electric wars. Electric wars हुए थे आज से पाँच मिलियन ईयर्स पहले। ये एक रेस वॉर था ओवर फर्स्ट रूट रेस, यानी कि total there are twelve tribes, यानी कि टोटल बारह ट्राइब्स हैं, बारह तरीके की रूट रेसेस हैं। इसका मतलब ये है कि एज अ कलेक्टिव हर किसी का एक मिशन है जो कि असेंबल करना है, हर किसी रूट रेस को असेंबल करना है सर्टेन डीएनए स्ट्रैंड और क्वालिटी। यानी कि ईच सीडिंग मिशन प्रोग्राम ऐसे किया गया है कि हर किसी को ऐसे एक्सपीरियंस डिज़ाइन किए गए हैं कि वो वेरियस टाइप के मियाज्मा डिस्टॉर्शन, जिसको हम कर्मा क्रिएट, कर्मा भी बोलते हैं, जो क्रिएट हो चुका है अदर टाइमलाइन से, जिस जो कि जेनेटिक डिस्ट्रक्शन हुआ, जैसे मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था पिछले वीडियोस में भी कि जो हमारे ट्वेल्व स्टैंडर्ड डीएनए उनको जब तोड़ा गया तो जेनेटिक डिसऑर्डर क्रिएट हुआ, जेनेटिक डिस्ट्रक्शन क्रिएट हुआ। सो, हर एक ईच रूट रेस यानी कि बारह ट्राइब्स, उनका एक पर्टिकुलर पर्पस है कि वो अपनी एक्सप्लोरेशन करें, अपनी कॉन्शियसनेस को बढ़ाएं और उस स्ट्रैंड ऑफ डीएनए को इकट्ठा करें। और हर कोई काम कर रहा है अपने तरीके से, अपने जेनेटिक, अपने डीएनए एडवांसमेंट में, ह्यूमन स्पीसीज में और उसके रिलेशनशिप में to the school of planet earth, जो कि सेपरेट हो गई थी, जैसे मैंने आपको बताया बारह स्टैंडर्ड डीएनए। तो हमें हमारे जितने भी फ्रेगमेंट्स हैं, जो कि टुकड़े हैं, उनको हमें इकट्ठा करना है टाइमलाइंस में, जो कि टू डी और फोर डी सोल स्प्लिट हो गई, ठीक है, सोल रेस्क्यू मिशंस में। अब एंड्रोमेडा में जो है एक्वन मैट्रिक्स है जो कि ट्रांसमिट करता है mother aqua ray daughter codes into earth crystal caverns ठीक है, मैंने अपने लास्ट वीडियो में बताया था कि कैसे एक डिस्टॉर्टेड फेमिनिन एक डिवाइन फेमिनिन में कन्वर्ट होती है। उसमें मैंने आपको बताया था कि डिवाइन फेमिनिन के डॉटर कोड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि एक डिवाइन फेमिनिन डीएनए रेप्लिका है, एक डिवाइन फेमिनिन एक डीएनए कॉपी है कॉस्मिक मदर की, डिवाइन आदि पराशक्ति की, ठीक है। सो उनका डॉटर कोड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। सो बेसिकली मैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे डिस्कस करूंगी कि डॉटर कोड्स क्या होते हैं, ठीक है। और ये डॉटर कोड्स मैंने आपको बताया था उस वीडियो में कि डॉटर कोड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है सभी डिवाइन फेमिनिन्स के। सो जो ये ये एंड्रोमेडा है, वहाँ से बेसिकली यहाँ पे प्लैनेट अर्थ पे ये आ, ऐसा बोल सकती हूँ मैं आपको ट्रांसमिट किया जा रहा है, इन डॉटर कोड्स को लाया जा रहा है, ठीक है। सो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगी कि डॉटर कोड्स क्या होते हैं, ठीक है। और भी बहुत कुछ है वो आपके साथ मैं नेक्स्ट वीडियो में शेयर करने वाली हूँ, ठीक है। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको ये बता सकती हूँ कि बहुत सारे ऐसी होलोग्राफिक इंसर्ट्स हैं जो कि हमारे प्लैनेट अर्थ पे लगाए गए हैं, जैसे कि mental holograms, Asian alien machinery, war over timelines, manipulation of timelines, dead light, Andromedan software, ठीक है, mind control via E M F, crucifixion implants, S P E जिसको हम सप्रेसर पैरासाइट एंटिटीज भी कहते हैं, sexual mind control implants, alien implantation which is reptilian ownership. इनमें से बहुत सारे इम्प्लांट्स और कंट्रोल प्रोग्राम्स के बारे में मैंने मेरे लास्ट कुछ वीडियोस में ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। लेकिन ये सब मैं इसलिए बता रही हूँ आपको कि जैसे मैंने आपको बताया कि टोटल बारह ट्राइब्स हैं, ठीक है, टोटल बारह रूट रेसेस हैं जो हर एक यहाँ पे सोल जो अवेकन हो रही है उन सभी के डीएनए जो हैं उनको पर्टिकुलरली ईच सोल का एक स्पेसिफिक मिशन है कि उनको इस डीएनए को इकट्ठा करना है, उनके उनको इस सोल को इकट्ठा करना है, उनको इस फ्रेगमेंट को इकट्ठा करना है, ठीक है। सो हम इन चीज़ों के बारे में डिटेल से जानेंगे नेक्स्ट वीडियो में। I hope मैं आपको समझा पाई अरोरा कौन है। अरोरा हमारी अरोरा वो हायर सोल्स हैं जो ट्वेल्थ डायमेंशन से आती आ रही हैं, जिन्होंने हमारे इस असेंशन जर्नी में हेल्प कर, जो हमारी असेंशन जर्नी में हेल्प कर रही हैं। उन्होंने आंसर किया जब हमने उनसे मदद मांगी तो उन्होंने इस चीज़ को एक्सेप्ट किया और वो हमारी मदद कर रही हैं, ठीक है। सो ये हमारी मदद कर रही हैं इस असेंशन साइकिल में, इस नए युग को क्रिएट करने में, गोल्डन एज ऑफ एक्वेरियस को क्रिएट करने में ये हमारी मदद कर रही हैं, ठीक है। ये हायर डायमेंशंस की सोल्स हैं जो ट्वेल्थ डायमेंशन से आती हैं, जो एंड्रोमेडा में भी हैं, ठीक है। और ये अगर आपके आसपास देखेंगी तो हो सकता है आपको ऑब्स दिखाई देते हों, ऑब्स आपको आ, रेनबो टाइप के सर्कल में हो या किसी पर्टिकुलर ग्रीन कलर के या फिर येलो कलर के, पेल लिक्विड कलर के फॉर्म में दिखाई दें। जो ऑर्ब्स दिखाई देते हैं ये हमारे अरोरा ही हैं, अरोरा हैं जो हमारी हेल्प कर रहे हैं बेसिकली, ठीक है। तो आई होप मैं आपको समझा पाई अरोरास कौन है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है जानना आप सभी के लिए कि ये हमारी मदद कर रहे हैं इस नए युग को क्रिएट करने के लिए। ये हायर डायमेंशंस में से आती हैं और हमारी ओरिजिनल जो डिवाइन सोल ब्लूप्रिंट है, जो हमारा ओरिजिनल ट्वेल्थ स्टैंडर्ड डीएनए है, उसको रिस्टोर करने के लिए हमारी मदद कर रही हैं, ठीक है। So sending you lots of love and healing and happy energies to my soul family. Take care of yourself and see you soon.